तारामीरा सरसों परिवार की फसल है। तारामीरा फसल की लंबाई दो से तीन फीट तक की होती है। ये सरसों की प्रजाति जैसी होती है, लेकिन इसके दाने या फलियाँ लाल होते हैं। इसकी खेती सभी क्षेत्रों में की जा सकती है। तारामीरा को उपजाऊ और कम उर्वर भूमि में भी उगाया जा सकता है। इसमें तेल की मात्रा लगभग 35 से सैंतीस फीसदी पाई जाती है। इसका तेल खाने योग्य होता है। सर्वाधिक तारामीरा राजस्थान के हनुमानगढ़ और श्रीगंगानगर जिले में पाई जाती है। इसके अलावा नागौर, जोधपुर, टोंक, जयपुर, भरतपुर, अलवर में भी इसकी खेती की जाती है। भूमि का चुनाव। तारामीरा की खेती अधिकांशतः बारानी क्षेत्रों में, जहां अन्य फसल सफलतापूर्वक पैदा नहीं की जा सकती हो, वहां की जा सकती है। तारामीरा की खेती के लिए हल्की दोमट मिट्टी अधिक उपयुक्त रहती है। खेत की तैयारी। खेत की पहली जुताई मिट्टी पलट हल से करते हैं। इसके बाद कंपोस्ट खाद 10 टन प्रति हेक्टेयर खेत में अच्छी तरह मिला देते हैं। इसके बाद दो बार कल्टीवेटर से जुताई करके पाटा चलाकर खेत को समतल करते हैं। इस प्रकार से बुवाई के लिए खेत तैयार हो जाता है। तारामीरा की उन्नत किस्म टी सत्ताईस, फसल अवधि 150 दिन, उपज 6 से 8 क्विंटल प्रति हेक्टेयर। तारामीरा की उन्नत किस्म आर टी एम तीन सौ चौदह, पकाव अवधि 130 से 140 दिन, उपज 12 से 15 क्विंटल प्रति हेक्टेयर। तारामीरा की उन्नत किस्म आर टी एम 2002 नरेंद्र तारा। उर्वरक की मात्रा यूरिया पैंसठ किलो और सिंगल सुपर फॉस्फेट 100 किलो प्रति हेक्टेयर बुवाई के समय खेत में डालनी चाहिए। बीज की मात्रा और बीज उपचार। एक हेक्टेयर क्षेत्र में बुवाई के लिए 5 किलोग्राम बीज पर्याप्त होता है। बुवाई से पहले ढाई ग्राम मैंकोजेब प्रति किलो बीज की दर से बीज को उपचारित करनी चाहिए। बुवाई। बारानी क्षेत्र में तारामीरा की बुवाई का समय मिट्टी में नमी और तापमान पर निर्भर करता है। नमी की उपलब्धता के आधार पर इसकी बुआई 15 सितंबर से 15 अक्टूबर तक करते हैं। बीज की बुआई कतार से कतार की दूरी 30 से 45 सेंटीमीटर और बीज से बीज की दूरी 8 से 10 सेंटीमीटर रखते हुए भूमि में 3 सेंटीमीटर की गहराई पर बोना चाहिए। खरपतवार नियंत्रण। फसल में खरपतवार नियंत्रण के लिए बुवाई के 20 से 25 दिन बाद निराई करें। यदि पौधों की संख्या अधिक हो तो बुआई 20 से 25 दिन बाद अनावश्यक पौधों को निकालकर पौधे से पौधे की दूरी 8 से 10 सेंटीमीटर कर देना चाहिए। सिंचाई। जहां सिंचाई के साधन उपलब्ध हो वहां प्रथम सिंचाई 40 से 50 दिन में फूल आने से पहले करें। इसके बाद आवश्यकता पड़ने पर दूसरी सिंचाई दाना बनते समय करें। फसल संरक्षण। फसल में कीट रोग का प्रकोप दिखाई दे तो समय पर नियंत्रित करें।
फसल की कटाई। फसल में जब पत्ते झड़ जाएं और फलियां पीली पड़ने लगें तो फसल काट लेनी चाहिए। इस प्रकार किसान भाई, यदि आप तारामीरा की खेती करते हैं तो एक एकड़ बिजाई पर चार हजार रुपये खर्च आएगा। इसके बाद मार्केट में इसका मूल्य सात हजार से दस हजार रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से रहता है। तो एक एकड़ से दस से बारह क्विंटल के बीच उत्पादन लेकर किसान भाई इससे पिचासी हजार से एक लाख बीस हजार रुपए तक की कमाई कर सकते हैं।